और क्या हाल है मेरी दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का Shweta Paak Kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ। आप लोग कैसे हो? आज Shweta Paak Kala में बना है चुकंदर के द्वारा तैयार हलवा, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और पूरी तरह से हेल्दी बन के तैयार होगा। चुकंदर बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है और सर्दियों के मौसम में चुकंदर सीजन का होता है, तो इसलिए इसका हलवा भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होता है। एक बार आपने चुकंदर का हलवा की रेसिपी इस तरह से बना के तैयार कर ली तो ये रेसिपी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। थोड़ी सामग्री और थोड़ी समय के द्वारा बन के तैयार हो जाती है। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलकर बनाना शुरू करते हैं चुकंदर के द्वारा तैयार हलवा। चुकंदर का हलवा बनाने के लिए आधा केजी हमने चुकंदर लिया था। इसके डंठल वाले हिस्से को निकाल देते हैं और इस तरह इसको 2 से 3 बार पानी से अच्छी तरह से धुल के साफ कर लिया। अब सभी चुकंदरों को हमने छील लेना है और छीलने के बाद इसको घिस के तैयार कर लेते हैं। आधा केजी चुकंदर लिया था तो इसके लिए हमने आधा केजी फुल फैट क्रीम वाला दूध लिया है। दूध को एक पैन के अंदर रख देते हैं। जब तक दूध के अंदर उबाल आके ये अच्छी तरह से पक के तैयार होता है, इधर हमने चुकंदर को घिस के तैयार कर लेना है। इस तरह से देखिए पूरे चुकंदर को हमने घिस के तैयार कर लिया। अब हमने एक पैन ले लेना, पैन के अंदर पूरे चुकंदर को निकाल लेते हैं। निकालने के बाद इस चुकंदर को हमने गैस पर रख देना और गैस की फ्लेम को हाई टू मीडियम रखना है। चलाते हुए इसको 2 से 3 मिनट तक हमने भून के तैयार कर लेना है। जैसे जैसे चुकंदर भुनता जाता है वैसे वैसे पानी को ये छोड़ता जाता है। जब इसको भुनते हुए 2 से 3 मिनट हो जाए तब इसको हमने कवर कर देना है और लगभग 4 से 5 मिनट तक गैस की लो फ्लेम पे पका के तैयार कर लेना है। इसमें हमने चुकंदर को 1 से 2 बार चला दिया था जिससे चुकंदर नीचे से जले नहीं। इस तरह देखिए इसको पकते हुए लगभग 5 मिनट हो गया है। ये थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं और मुलायम भी हो गए हैं। अब इसके अंदर जो हमने दूध रखा था उसको भी पकते हुए लगभग 6 से 7 मिनट हो गए। लगभग 200 से 250 ml के करीब दूध बचा हुआ, पूरे दूध को इसके अंदर डाल देते हैं। अब चुकंदर को हमने दूध के साथ पका के तैयार कर लेना है। दूध के साथ पकते हुए लगभग 4 से 5 मिनट हो गया है और दूध भी काफ़ी ज़्यादा सूख गया है। अब इसके अंदर स्वाद के अनुसार हमने सिर्फ 2 टेबलस्पून चीनी डाला। चुकंदर भी स्वाद में मीठा होता है और साथ ही साथ दूध भी स्वाद में मीठा होता है, इसलिए इसके अंदर हमने बहुत ज़्यादा चीनी का उपयोग नहीं किया। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो 1 से 2 टेबलस्पून चीनी इसके अंदर और डाल लीजिए। इसको भी अच्छी तरह से इसके अंदर मिला दिया और लगभग 100 ग्राम के करीब हमने मावा है उसको इसके अंदर डाल देते हैं। ये घर का बना हुआ मावा है। मावा घर में कैसे बना के तैयार करते हैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे देंगे, आप वहां से इसको देख लीजिएगा। मावा को भी अच्छी तरह से इसके अंदर हमने मिला दिया। 2 से 3 पीस हमने इलायची ली थी। मीठी किसी भी रेसिपी में अगर आप ताज़ी इलायची को कूट के डालेंगे तो उसका स्वाद बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होता है। इलायची को भी इसके अंदर अच्छी तरह से हमने मिला दिया और मिलाने के बाद अब इसके अंदर 2 टेबलस्पून बारीक कटे हुए हमने बादाम और 2 टेबलस्पून इसके अंदर हमने काजू को डाल दिया। डाल के इसको अच्छी तरह से मिला देती हूँ। गैस की फ्लेम को बंद कर देती हैं। बिना घी के द्वारा भी आप हलवे को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना के तैयार कर सकती हैं। आधा केजी चुकंदर के द्वारा इस हलवे को हमने बना के तैयार किया। इतना हलवा 4 से 5 लोगों के लिए काफ़ी होता है। आप इसको अपने परिवार के साथ एंजॉय करिए।
चुकंदर का हलवा बनाने में बहुत ही कम समय और बहुत ही थोड़ी सामग्री के द्वारा बनके तैयार हो जाता है। चुकंदर बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, इसको आप अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी, वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें और मुझे कमेंट करके बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसी लगी। स्वाद के साथ साथ सेहत का पूरा ध्यान रखिए, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।